ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है batteredbabysyndrome. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा preventive medicine in obstetrics, paediatrics and geriatrics वाले चैप्टर का अगला टॉपिक और बहुत ही important topic, that is batteredbabysyndrome. ठीक, अब batteredbabysyndrome नाम से ही समझ में आता है कि भैया किसी की सुटाई होगी तभी तो बैटर्ड बेबी हुआ है। बचपन में हम सबके साथ हुआ था ये, क्या बैटर्ड बेबी, सबकी सुटाई होती थी, बस वही है कि हद से ज्यादा कभी-कभी होती थी, पर हमको तब ये batteredbabysyndrome पता नहीं था। तो आज पता कर लेते हैं batteredbabysyndrome होता क्या है। batteredbabysyndrome, इसका दूसरा नाम है caffeysyndrome, shakingbabysyndrome. ऐसे बेबी को पकड़ के शेक किया जाता है, ऐसे पूरी बॉडी को शेक किया जाता है तो सबड्यूरल या पेरियोर्बिटल हेमाटोमा होने के चांसेस होते हैं, इसलिए shaky baby syndrome. Shaking baby syndrome के बाद आता है infantilewhiplashsyndrome, उसके अलावा nonaccidentalinjury. ये सभी नाम हैं और इन पे भी डायरेक्ट आपको क्वेश्चन आ सकता है। ऐसा ना है कि batteredbabysyndrome पे ही आ जाए, ऐसा हो सकता है कि आपको short note on caffeysyndrome, short note on shakingbabysyndrome, short note on infantilewhiplashsyndrome, short note on nonaccidentalinjury in baby. तो ऐसे क्वेश्चंस भी आपको आ सकते हैं थ्योरी एग्जाम में। ठीक, तो इन सबके नाम पता होनी चाहिए। उसके बाद होता है कि भैया कौन-कौन सी क्लिनिकल कंडीशंस हैं। तो, अ, batteredbabysyndrome जो है उसमें हम फीचर्स में जाने से पहले एक बार ये देख लें कि भाई batteredbabysyndrome में एक्चुअली कब कहेंगे कि batteredbabysyndrome है। एक बार की सुटाई में तो कह नहीं देंगे, या दो तीन थप्पड़ पड़ गए तो कहेंगे नहीं बैटर्ड बेबी, ये तो हमको बचपन से लेके आज तक होता रहा, तो तब नहीं कहेंगे batteredbabysyndrome है। batteredbabysyndrome तब कहेंगे जब एक क्लिनिकल कंडीशन हो एक छोटे बच्चे की जो कि तीन साल से कम उम्र का होगा और जिसके साथ हिंसा हुई हो या वायलेंस हुआ हो एक या उससे ज्यादा टाइम पे। इसके बाद या सुनना क्या है, including trauma by parent, guardian और फॉस्टर पेरेंट। समझ गए? तो ऐसा नहीं कि एक आध थप्पड़ पड़ जाता तो, तो हो गया, नहीं, आ, अच्छी खासी चोट लगती है और एक या उससे ज्यादा बार वायलेंस हुआ होता है और तीन साल से कम उम्र की एज में। हमको जब पढ़ती थी ना भैया तो पाँच से लेके अठारह तक बहुत सुटाई हुई है, लेकिन हाँ तीन से कम में शायद नहीं हुई होगी, ऐसे कोई हमको ब्रूजेस तो देखने नहीं मिले शरीर पे। तो batteredbabysyndrome समझ लिया क्या होता है। batteredbabysyndrome एक क्लिनिकल कंडीशन होती है छोटे बच्चे की, जिसमें एक तीन साल से कम उम्र के बच्चे की सुटाई होती है, यानी कि वायलेंस होता है उसके साथ एक से ज्यादा, एक या उससे ज्यादा बार, जिसमें कि उसको ट्रॉमा या चोट लगती है। किसके द्वारा? या तो उसके माता-पिता के द्वारा, या तो गार्जियंस के द्वारा, या तो उसके फॉस्टर पेरेंट्स के द्वारा। तब कहते हैं कि भैया batteredbabysyndrome है। समझ गए? तो ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ना batteredbabysyndrome या फिर फीटल चाइल्ड अब्यूज के केसेस जो होते हैं उनमें most common cause of death क्या होता है? Most common cause of death जो होता है इन केसेस में वो हेड ट्रॉमा होता है। इसलिए तो बोलते थे ना बच्चे की सुटाई करो करो, अपनी भी बहुत सुटाई होती थी लेकिन सर पे नहीं मारा जाता था। हाथ पाँव पीठ तो सब सूजी रहती थी बचपन में, लेकिन हेड पे नहीं मारा जाता था। आज की डेट में तो अगर होता तो मम्मी पापा बोलते बेटा हेलमेट पहनो, फिर हेलमेट पहन के खूब सुटाई लगाते, पर अब नहीं होता है। तो most common cause of death in batteredbabysyndrome या फीटल चाइल्ड अब्यूज में हेड ट्रॉमा होता है, ये याद रखना। इस पे आपको एमसीक्यू मिल सकता है, आपको आना चाहिए। ठीक, तो batteredbabysyndrome में हमने क्या क्या समझा कि भैया इसका दूसरा नाम क्या होता है, caffeysyndrome, shakingbabysyndrome, infantilewhiplashsyndrome, nonaccidentalinjury। क्या होता है ये? एक क्लिनिकल कंडीशन होती है जिसमें तीन साल से कम उम्र के बच्चे के साथ एक या उससे ज्यादा बार वायलेंस किया जाता है पेरेंट, गार्जियन या फॉस्टर पेरेंट के द्वारा। Most common cause of death इसमें हेड ट्रॉमा हमको देखने को मिलता है। ये तो समझ लिए थोड़ा सा कि भैया batteredbabysyndrome क्या होता है। अब देख लेते हैं कि भैया फीचर्स, सुटाई उटाई तो हो गई, अब मिलेगा क्या क्या शरीर में। तो इसके फीचर्स बहुत इंपॉर्टेंट है वाइवा के लिए भी और वाइवा के साथ साथ एमसीक्यूज के लिए भी। तो भाई फीचर्स में सबसे पहली चीज जो आपको याद रखनी है ना, that is skull fracture. हमने कहा था कि most common cause of death भी हेड ट्रॉमा होता है, तो स्कल फ्रैक्चर उसमें देखने मिलता है। स्कल फ्रैक्चर में भी डायस्टेटिक फ्रैक्चर्स देखने को मिलते हैं, जिसमें कि सूचर्स जो होते हैं उनका गैप आप देखो तो बढ़ जाता है और फ्रैक्चर की जो फ्रैक्चर लाइन होती है वो एक से ज्यादा सूचर्स को इन्वॉल्व कर लेती है। तो इसमें हमको डायस्टेटिक फ्रैक्चर मिलता है और साथ में eggshellcalcification भी मिलता है। तो आपको याद रखना है कि भाई स्कल फ्रैक्चर में डायस्टेटिक फ्रैक्चर्स देखने को मिलते हैं और eggshellcalcification भी देखने को मिलता है। उसके बाद आता है मेटाफिशियल फ्रैक्चर भी आपको देखने को मिल सकता है कि ये देखो मेटाफिसिस पे आपको ये दिख रहा है ट्रायंगुलर टाइप का, ये मेटाफिशियल फ्रैक्चर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको ये आपको फ्रैक्चर लाइन भी देखने को मिल रही है, तो मेटाफिशियल फ्रैक्चर भी आपको देखने मिलता है।
batteredbabysyndrome में। उसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो देखने को मिलती है आपको batteredbabysyndrome में, वो है सबड्यूरल या पेरीऑर्बिटल हेमाटोमा। देखो आ, बच्चे को जब गुस्से में नहीं माता पिता ऐसे उठा के घा पूरा शेक इट डैडी खेल लेते हैं, तो पूरा शेक कर देते हैं, पूरा ऊपर से नीचे तक हिला देते हैं। तो ये देखो मुंडी ऐसे होगी, फिर मुंडी ऐसे होगी, फिर मुंडी ऐसे होगी, फिर मुंडी ऐसे होगी। इसके चक्कर में होगा क्या, इसके चक्कर में आपको सबड्यूरल या पेरीऑर्बिटल हेमाटोमा देखने को मिल सकता है। ठीक, तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लिनिकल फीचर है या कैरेक्टरिस्टिक फीचर आपको मिलेगा batteredbabysyndrome में। उसके बाद अब सुटाई हुई है तो सर पे मार दिया, पाँव पे आपको मेटा, हाथ पाँव पे आपको मेटाफिशियल फ्रैक्चर मिल गए, सर पे मारा तो स्कल फ्रैक्चर में डायस्टेटिक फ्रैक्चर मिल गया, और उठा के पूरा हिला डाला, शेक इट डैडी खेल लिया तो सबड्यूरल या पेरीऑर्बिटल हेमाटोमा आपको मिल गया इसमें। उसके बाद शरीर पे भी चोटों के निशान मिलते हैं, याद रखना। मल्टीपल फ्रैक्चर ऑफ रिब्स भी देखने को मिलता है और sixpennybruises भी देखने को मिलता है। तो मल्टीपल फ्रैक्चर ऑफ रिब्स जब देखने को मिलता है ना, तो बहुत सारे रिब्स में फ्रैक्चर हो जाता है। उसके बाद इनफैक्ट उसमें कैलस फॉर्मेशन भी हो जाता है, जिससे आपको stringofbeadsappearance देखने को मिलता है। स्ट्रिंग ऑफ बीड्स क्या होते हैं, ये देखो फ्रैक्चर हुआ होगा यहाँ रिब में, ये कैलस बन गया, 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 ये कैलस बन गया। तो बीड्स यानी मोती, तो ये देखो स्ट्रिंग ऑफ बीड्स यानी मोतियों की माला जैसी आपको देखने को मिल रही है, that is stringofbeadsappearance. दिख रहा है आपको ये stringofbeadsappearance, ये रिब फ्रैक्चर हुए थे और ये कैलस फॉर्मेशन हो गया है, तो ये आपका पूरा का पूरा stringofbeadsappearance भी देखने को मिलता है। उसके अलावा भाई sixpennybruises भी आपको देखने को मिलते हैं कि भाई एकदम अब मुलायम से छोटे से बच्चे हैं, मुलायम सी स्किन है, उसको पकड़ पकड़ के खींचोगे और ये तो उंगलियों के निशान बन जाते हैं और जिनको कहते हैं sixpennybruises. आप देखोगे कि यहाँ पे आपको ब्रूजेस के निशान भी आपको मिलेंगे। ये फिंगर टिप्स की वजह से होते हैं, ऐसे पकड़ के जोर से पकड़ के खींचोगे और घसीटोगे तो आपको ये निशान भी देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं जो आपको batteredbabysyndrome में पता होने चाहिए, क्योंकि आपको इमेज बेस्ड क्वेश्चंस आजकल आते हैं तो इस तरह के क्वेश्चन भी दे सकते हैं। ठीक, तो ये फीचर्स हैं कि भाई सर पे मारा तो स्कल फ्रैक्चर या डायस्टेटिक, हाथ पाँव में तो मेटाफिशियल फ्रैक्चर, और हिला डाला तो सबड्यूरल या पेरीऑर्बिटल हेमाटोमा, शरीर पे मारा तो रिब का फ्रैक्चर मिल जाएगा, उसमें फिर कैलस फॉर्मेशन हो जाएगा तो स्ट्रिंग ऑफ बीड अपीयरेंस हो जाएगा, और उंगलियों के निशान वगैरह ब्रूजेस मिलेंगे तो sixpennybruises भी आपको मिलेगा। ठीक, तो इतनी चीजें तो एटलीस्ट आपको batteredbabysyndrome में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो सवाल में भाई साहब थ्योरी एग्जाम में स्टार क्वेश्चन है आपको शॉर्ट नोट या वेरी शॉर्ट नोट आपको आ जाता है batteredbabysyndrome पे डायरेक्ट, ठीक है, तो ये आपको आना ही चाहिए। उसके बाद अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में आपसे बोल दिया जाता है कब batteredbabysyndrome बोलेंगे समझाओ, तो आपको समझाते आना चाहिए कि ये क्लिनिकल कंडीशन है जिसमें तीन साल से कम उम्र के बच्चे के साथ एक या उससे ज्यादा बार वायलेंस किया जाता है, हिंसा की जाती है उसके माता-पिता के द्वारा या गार्जियन के द्वारा या फॉस्टर पेरेंट्स के द्वारा। तो ये आपसे वाइवा में पूछ लिया जाता है। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट वाइवा में जो पूछा जाता है that is भाई most common cause of death क्या होता है, तो most common cause of death batteredbabysyndrome में हेड ट्रॉमा होता है। उसके बाद बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है वाइवा के लिए कि भैया फीचर्स क्या-क्या चीजें मिलेंगी। सर पे चोट लगी तो क्या मिलेगा स्कल फ्रैक्चर में, डायस्टेटिक फ्रैक्चर और eggshellcalcification. अब डायरेक्ट एग्जामिनर पूछ लेता है कि भाई फ्रैक्चर तो मिलेंगे ना बोन में, बोलोगे हाँ, तो एपिफेशियल फ्रैक्चर कौन सी बोन में मिलेगा ऐसा पूछ लेगा। तो भैया उसके जाल में मत फंसना, एपिफेशियल नहीं मेटाफेशियल फ्रैक्चर मिलता है, ये उनको बोल देना, ठीक। उसके अलावा फीचर्स में सब ऑर्बिटल और पेरिऑर्बिटल हेमाटोमा भी वाइवा में पूछा जाता है। String of bead appearance direct viva में पूछ लिया जाता है कि भाई कहाँ पे मिलेगा आपको, तो आपको बताते आना चाहिए कि batteredbabysyndrome में मिलता है, ठीक। तो ये तो हो गए कुछ वाइवा की चीजें। उसके बाद हम बात करें अगर एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स ऑफ स्लाइड में वो सभी अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू तो मुझे इसके नाम पे ही मिलता रहता है कि भाई caffeysyndrome या shakingbabysyndrome या infantilewhiplashsyndrome, nonaccidentalinjury, इन पे एमसीक्यू मिलता रहता है। उसके अलावा इस पे भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बन सकता है कि भाई most common cause of death क्या होता है, तो हेड ट्रॉमा होता है। उसके बाद एमसीक्यू की बात करें तो फीचर्स पे तो एमसीक्यू आए ही हुए हैं, चाहे वो स्कल फ्रैक्चर या eggshellcalcification या डायस्टेटिक फ्रैक्चर, इस पे भी एमसीक्यू है। मेटाफिशियल फ्रैक्चर पे भी आपको एमसीक्यू मिल जाता है। सबड्यूरल या पेरिऑर्बिटल हेमाटोमा पे भी एमसीक्यू आपको मिल जाता है। फ्रीक्वेंट शेकिंग की वजह से होता है, इस पे भी आ जाता है। मल्टीपल फ्रैक्चर ऑफ रिब्स पे भी एमसीक्यू आता है। इनफैक्ट कैलस फॉर्मेशन और स्ट्रिंग ऑफ बीड अपीयरेंस, इन सभी पे एमसीक्यू अलग से मिल जाता है। sixpennybruises पे एमसीक्यू आ जाता है और किस वजह से होती है, तो फिंगर टिप्स की वजह से होती है, इस पे भी आपको एमसीक्यू आ जाता है। इसके अलावा क्योंकि आजकल इमेज बेस्ड क्वेश्चन आते हैं तो आपको डायरेक्ट ऐसा आ, दे दिया जाएगा और उसके बाद आपसे बोला जाएगा कि भैया ऐसा ऐसा केस था, सुटाई उटाई हुई थी बच्चे की, तो ये क्या है, तो आपको पहचान में आना चाहिए कि भैया ये डायस्टेटिक फ्रैक्चर है, स्कल फ्रैक्चर है, eggshellcalcification भी दिखेगा, तो आप बोल दोगे batteredbabysyndrome है। मेटाफिशियल फ्रैक्चर की भी आपको एमसीक्यू में इमेज दे सकते हैं, तो ऐसा आपको ट्रायंगुलर टाइप का यहाँ पे आपको मिल जाएगा, अलग से हेयर लाइन भी आपको दिख जाएगी यहाँ पे, फ्रैक्चर लाइन सॉरी, तो वो भी आप समझ सकते हो कि भैया ये मेटाफिशियल फ्रैक्चर है, बैटर्ड बेबी सुटाई हुई है भाई की।
सबड्यूरल है, पेरिऑर्बिटल हेमाटोमा तो ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, स्ट्रिंग ऑफ बीड्स। इस पे आपको एक पूरी की पूरी हिस्ट्री दे दी जाएगी बच्चे की सुटाई की, और उसके बाद बोल दिया जाएगा कि भैया ऐसी ऐसी चीज़ें, एक चोट लगी थी या आपको इस तरह की इमेज मिल रही है तो क्या है, स्ट्रिंग ऑफ बीड है तो batteredbabysyndrome है। और ऐसे ब्रूजेस वगैरह दिखाया जा सकता है और बताया जा सकता है कि बच्चा बात नहीं सुनता था, सुटाई उटाई हो गई इस टाइप से, तो sixpennybruises फिंगर टिप्स की वजह से जो होती है उस पर भी आपको एमसीक्यू आ सकता है। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको batteredbabysyndrome में पता ही होनी चाहिए। Thank you.